चार्जिंग हैबिट ठीक होनी चाहिए यानि मेरा मतलब है कि आप अपने फोन को कभी भी 0% तक डिस्चार्ज होने के बाद ही चार्ज में ना लगाए अगर आपका चार्जर स्लो है और आपके मोबाइल को चार्ज होने में काफी समय लगता है तो आप दुसरे चार्जर यानि उसी कमनी का इस्तमाल कर सकते हैं तिसरी सबसे जरूरी चीज ये है कि आप महिने में अपने फोन को एक बार पुरी तरह से डिस्चार्ज कर दे और फिर जाकर उसे फूल चार्ज करके इस्तमाल करें USB केबल भी कुछ चार्जर की तरह है सब बराबर नहीं होते जो चार्जर आपके फोन के साथ दिया गया है अगर आप उसका इस्तमाल करेंगे तो बेटरी के चार्जिंग की रबतार बहुत बढ़िया रहेगी अपने मोबाइल फोन को कभी भी चार्ज में लगा कर यूज ना करें सबसे खास बात तो ये है कि उसमें गेम न खेले क्योंकि इससे मोबाइल फोन पर ज्यादा लोड पड़ता है